नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। योग गुरु बाबा रामदेव के लिए मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। दरअसल योग गुरु बाबा रामदेव नई कानूनी मुसीबत में पड़ते दिखाई दे रहे हैं। उनके पतंजलि आयुर्वेद के खिलाफ दिल्ली उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर की गई है, जिसमें आरोप लगाया गया है कि ब्रांड के हर्बल टूथ पाउडर दिव्य मंजन में मांसाहारी तत्व शामिल है। याचिकाकर्ता का दावा है कि शाकाहारी और पौधे आधारित आयुर्वेदिक उत्पाद के रूप में प्रचार के कारण दिव्य मंजन का लंबे समय से उपयोग किया जा रहा है। हालांकि हाल के शोध में पता चला है कि उत्पाद में मछली के अर्क से प्राप्त समुद्रफेन होता है। वकील यतिन शर्मा द्वारा दायर याचिका में आरोप लगाया गया है कि पतंजलि के दिव्य मंजन की पैकेजिंग में शाकाहारी उत्पादों को दर्शाने वाला ग्रीन कलर मार्क भी नजर आता है। फिर भी सामग्री की सूची में स्पष्ट रूप से ये दिखाया जाता है कि टूथ पाउडर में सेपिया ऑफिसिनैलिस है। याचिकाकर्ता का तर्क है कि यह गलत ब्रांडिंग है और ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट का उल्लंघन है। शर्मा ने कहा है कि यह खोज उनके और उनके परिवार के लिए विशेष रूप से परेशान करने वाली है। वे धार्मिक मान्यताओं की वजह से मांसाहारी सामग्री के सेवन से परहेज रखते हैं। याचिकाकर्ता का ये भी आरोप है कि रामदेव ने खुद एक यूट्यूब वीडियो में स्वीकार किया था कि समुद्रफेन एक पशु आधारित उत्पाद है जिसका इस्तेमाल दिव्य मंजन में किया जाता है। दिल्ली पुलिस, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन और आयुष मंत्रालय सहित विभिन्न सरकारी एजेंसियों के पास शिकायत दर्ज करने के बावजूद याचिकाकर्ता का कहना है कि अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। याचिका में उत्पाद की कथित गलत लेबलिंग को संशोधित करने और उत्तरदाताओं को जवाबदेह ठहराने के लिए न्यायिक हस्तक्षेप की मांग की गई है। याचिकाकर्ता मांसाहारी उत्पाद के अनजाने सेवन से हुई परेशानी के लिए मुआवजे की भी मांग कर रहा है। याचिका पर सुनवाई के बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने पतंजलि आयुर्वेद, बाबा रामदेव, केंद्र सरकार और उत्पाद बनाने वाली पतंजलि की दिव्य फार्मेसी को नोटिस जारी किया है। अगली सुनवाई 28 नवंबर को होगी। पतंजलि और इसके सह संस्थापकों बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण को पहले सुप्रीम कोर्ट ने भ्रामक विज्ञापन प्रथाओं में शामिल होने के लिए दोषी ठहराया था। शीर्ष अदालत ने उन्हें अपने आयुर्वेद उत्पादों के सभी भ्रामक विज्ञापन हटाने और जनता से माफी मांगने का भी निर्देश दिया था।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।